क्या आपने pvc aadhaar यानी कि प्लास्टिक आधार के लिए ऑर्डर किया है, अप्लाई किया है? तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से प्लास्टिक pvc aadhar card का status हम चेक कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम गवाए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है U I D A I dot G O V dot in search करना है। सर्च करते ही आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है और स्क्रॉल करते ही आपको इस तरह का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो check Aadhaar PVC card status, तो आपको उस पर एक क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है। स्क्रॉल करते ही यहाँ पर आप देख सकते हो एंटर एस आर एन। तो जब आपने ऑर्डर आधार किया होगा प्लास्टिक का, तब जो आपको S R N number 28 digit का मिला होगा वो आपको यहाँ पर टाइप करना है और नीचे आधार नंबर टाइप करना है और उसके नीचे आपको कैप्चा टाइप करना है। तो यहाँ पर मैं सभी डिटेल्स को टाइप कर देता हूँ। यहाँ पर हमने एस आर एन नंबर और नीचे आधार नंबर और कैप्चा टाइप करके रखा है। तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करते ही यहाँ पर आपको चेक status का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको उस पर एक क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपको इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एस आर एन नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पर एस आर एन status. तो यहाँ पर आप देख सकते हो request processed and sent for printing, यानी कि प्रिंटिंग के लिए रिक्वेस्ट भेज दिया गया है और उसका प्रोसेस चल रहा है। तो यहाँ पर नीचे एक आपको डाउनलोड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो उस पर क्लिक करते ही हमें प्रिंट डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हो एस आर एन नंबर देखने को मिलेगा, रिप्रिंट नंबर देखने को मिलेगा, ट्रांजैक्शन आईडी देखने को मिलेगी, रिप्रिंट अमाउंट देखने को मिलेगा, आधार नंबर देखने को मिलेगा, ट्रांजैक्शन status यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो request processed and send for printing. तो इस तरह का आपको status भी देखने को मिलेगा। नीचे यहाँ पर आपको G S T U I D A के जी एस टी नंबर भी देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप भी अपना प्लास्टिक आधार pvc aadhaar का status चेक कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और पुराने हो तो ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। तो मैं मिलता हूँ आपको एक अगले जानकारी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।